हेलो फ्रेंड्स, आज हम Marble powder का प्रयोग करके क्राफ्ट वर्क के लिए कीप बनाने जा रहे हैं। उसके लिए सबसे पहले मैंने एक रिफाइंड की पन्नी ली, उसकी साइडों को कट कर लिया और उसमें से चार पीस कट कर लिए। मैंने उसे अच्छे से पोंछ लिया जिससे कि चिकनाई ना रहे, वरना टेप नहीं चिपकेगी। जैसे मैं फोल्ड कर रही हूँ, आपको इसी तरह से अंदर अंगूठा लगाकर फोल्ड करना है और कीप का साइज़ देना है। अंगूठे से आप इसका छेद बारीक या मोटा कर सकते हैं और उसके बाद टेप लगा दें जैसे मैंने लगाई है। फ्रेंड्स, ये है कोई पेड प्रमोशन नहीं है। मेरे पास घर में जो सामान पड़ा था मैंने उन्हीं का यूज़ किया है। हम कीप के अंदर भी टेप लगाएंगे जिससे वो हिले ना और छेद मोटा बारीक ना हो और पेस्ट बाहर ना निकले साइड से। मैंने इसी तरह से दो कीप तैयार कर ली हैं। अब हम Marble powder लेंगे, किसी भी ग्लास या बाउल में ले लेंगे। तीन चार चम्मच Marble powder लेंगे और उसमें थोड़ा सा फेविकोल और बहुत थोड़ा सा पानी मिलाकर पेस्ट बना लेंगे। पानी बहुत थोड़ा सा डालें, दो या तीन चम्मच ही डलेगा। और जैसा आपको चाहिए आप वैसा पेस्ट बना लें, क्योंकि Marble powder में पानी बहुत कम डलता है और लम्स ना आए ये भी ध्यान रखें। अगर गाढ़ा पे, पेस्ट हो जाए तो उसमें पानी मिला दें और अगर पतला हो गया है तो उसमें पाउडर दोबारा से मिला लें। मैंने थोड़ा पतला ही पेस्ट बनाया है क्योंकि ये थोड़ी देर रखकर हार्ड हो जाता है और मुझे अभी क्राफ्ट वर्क नहीं करना है। और मैंने इसे कीप में डाल दिया और ऊपर से मैंने टेप लगा दी। आप चाहें तो रबर बैंड भी लगा सकते हैं। अब हम इसे अप्लाई करके देखेंगे। सॉरी फ्रेंड्स, मेरा कैमरा थोड़ा ऊपर नहीं हुआ इसलिए आपको फ्लावर नहीं दिखाई दे रहा है सही से। इतने मैंने ये करके दिखाया आपको, इतने में मेरा पेस्ट हार्ड हो गया। मैंने उसमें रेड कलर मिला दिया था और ये पिंक कलर का बन गया। अब मैं इसे दूसरी कीप में फिल कर दूंगी और टेप से सिक्योर कर दूंगी। इस बात का ध्यान रखें कि आप पेस्ट तभी बनाएं जब आपको यूज़ करना हो। देखिए, मैं इसे अब हाथ पर अप्लाई करके दिखा रही हूँ। ये मैंने बहुत बारीक सी बनाई है और इसे मैं अभी टेप से नीचे से सिक्योर कर लूँगी क्योंकि मुझे अभी यूज़ नहीं करना है तो मैं इसलिए काटूंगी नहीं।
ये मेरे पास एक ग्लूकोज का ढक्कन पड़ा हुआ था, उस पर मैं आपको ये कीप चलाकर दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स, मैं फिर से कह रही हूँ, ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है। देखिए, थोड़ी देर रखने के बाद कीप कितनी स्मूथ चल रही है। अगर आप हार्ड बना देंगे पेस्ट तो वो ऐसे नहीं चलेगी। रखने के लिए मैंने इनके कोने टेप से सिक्योर कर दिए।